नमिश्कार दोस्तों मैं हूँ महेंदर दोगने मोटिविशन स्पीकर और लाइफ कोश और सबसे पहले तो आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद जो आपने इतना प्रेम दिया है कॉमेंट बॉक्स में और आप लोगों ने टेलिग्राम ग्रूप भी ज दूसरी क्लास नहीं देखी है तो यूट्यूब की या तो प्लेलिस्ट में चले जाएगा वहाँ पर क्लास नमर एक और दो है यह तीसरी क्लास है जब भी आप जिस भी समय में आप इस वीडियो को देख रहे हैं मुझे नहीं पता कब देख रहे हैं और या फिर हम यहाँ पर भी आपको लगा देंगे है यहाँ उपर एक पॉपप आएगा यहाँ पर भी आप वहाँ से भी क्लास वन और टू देख सकते हैं यदि आप इस क्लास को पहली बार देख रहे हैं सिर्फ कैनल स्टिक पैटरन सीखने के लिए तो ठीक बात है लेकिन मैं सजेस्ट करूँ लिंक है सिध्याब टेलीग्राम चैनल से जोड़ जाएंगे ताकि जितने भी यह सारे चार्ट पैटरन होते हैं होंबर्क होता है वह सभी मैं वहाँ पर भी पोस्ट कर देता हूं टाइम टाइम पर तो वहाँ आपको वहाँ पर मिल जाएंगे और यह जो वीडियो नहीं आ बाद trade like a monk, a monk trader हमारी community का नाम है जो लोगों नए है दिनको नहीं पता है हमें एक monk की तरह trade करना है क्योंकि उनमें patience होता है लालज बिलकुल नहीं होता है उनमें साहस होता है strength होती है और वो इस society को serve करते हैं तो हमारी community भी इसी प्रकार से आगे ग्रू होगी आज का भी नहीं भूलना है जीवन में आप कितने ही अच्छे successful stock market के ग्याता बन जाएंगे आप trader बन जाएंगे कुछ भी बन जाएंगे लेकिन जिस दिन यह भूले आपका loss होना शुरू हो जाएगा तो आपको पता होगा जिसने पहला वीडियो देखा होगा कि वो कितनी जरूर है और sideways market क्या से चलता है इसको आप भूलेंगे आपका loss होना शुरू हो जाएगा दूसरा वाला जो वीडियो है उसमें हमने सिखाया है कि भाया market के कुछ basic terms होती है support होता है resistance होता है है उसको भी मैं revision एक second में कर देता हूँ कि कुछ support इसमें होंगे मतलब अब trend में ऐसे ऐस और mainly support resistance ऐसे भी होता है कि जब एक channel में price चल रहा होता है तो इसको हम support कहते हैं और इसको resistance कहते हैं यह हमने सीखा था दूसरे वीडियो में तो इतना I hope आप लोगों को clear हो गया होगा अब support resistance को में एक बार और सिखाऊंगा यह तो हम अब भी basic सीख रहें जब advance में सीखेंग इस actual में कैसे draw करते हैं वो सीखेंगे चलो तो सबसे पहले आपको जाना होगा कि candlestick pattern होता क्या है वो दूसरे वीडियो में हमने थोड़ी सी जलक दी थी लेकिन आज हम सीखेंगे कि candlestick pattern होते हैं वो mainly कितने प्रकार के होते हैं तो तीन प्रकार के होते हैं पहला होता है bullish candlest candlestick pattern होते हैं वो हमें सिखाएंगे कि भाया नीचे कब जाएगा उसकी शुरुवात कहां से होगी वो हमें सिखाएगा और तीसरा होता है neutral candlestick pattern जो हमें ये बताएंगे कि अभी शान्ती से बैठे रहो market में कुछ नहीं हो रहा है यदि कुछ किया तो आप पिग बन जाओग लेकिन वो ये वाली सबसे important चीज़ भूल जाते हैं इसलिए बार-बार धोका खाते रहते हैं तो आपको ये धी धोका नहीं खाना है तो मेरी ये वाली बात candlestick pattern पढ़ने से पहले ये दो बात जिसने याद रख ली मैं क्या हूंगा उसको candlestick pattern में कभी भी धोका नहीं मिल है उसे वो पता ही नहीं होता है तो bullish candlestick pattern को हमेशा कहां ढूणना है support पर जो कि हमने दूसरी class में पढ़ा है support resistance कैसे बनाते हैं और bearish candlestick pattern जो हूंगे उनको हमेशा हमें resistance पर ढूणना है resistance पर ढूणना है ये बात आपको हमेशा याद रखना है जीवन में दो तिन चीज़ के आपको simple कर दिता हूं simple कर दिता हूं बहाँ जारा simple कर दिता हूं देखो जिन लोगों ने दूसरी class दिया है उनको पता है कि यह वाली line क्या है support की है और यह वाली line क्या है resistance की है तो मैंने यहाँ पर क्या लिखा है bullish candlestick pattern को हमेशा support पर ढूणने कहां पर ढूणनेंगे support यह क्या है support है तो हम यहाँ पर ढूणेंगे bullish candlestick pattern जितने भी मैं सिखाने वाला हूं और जितने भी bearish candlestick pattern होंगे जो हमें दिखाएंगे कि भाया अभी नीचे की और का view होना चाहिए हमारा उसको कहां ढूणेंगे हम उसको ढूणेंगे resistance पर उसको यहाँ देखेंगे तो कोई bullish candlestick pattern बन रहे है क्या यहीं बनेंगे तो हम trade लेंगे नहीं बनेंगे लोग छोड़ देंगे और जब भी price resistance पर जाएगा ऐसे ऐसे यहाँ पर जाएगा तो यहाँ हम पहला इंतिजार यह करेंगे कि तूट जाएगा तूट जाएगा तूट जाएगा तूट जाएगा या bearish candle बनेगी मैं भी समझाता हूँ तो यह हो गया support support पर कौन से candlestick pattern रूणते हैं bullish और resistance पर कौन से candlestick pattern रूणते हैं bearish चलो इतनी बात clear हो गई होगी नहीं है होई है तो वीडियो को थोड़ा पीछे करके देख लो अब हम आते हैं bullish candlestick pattern पर अब इनके ना कुछ-कुछ नाम होते हैं जो कई लोगों को confusing लगते हैं ऐसा लगता है अरे यार यह क्या नाम हो गए नए नए में मुझे भी एक दिर साल पहले ही मैंने शुरू किया है और जब मैं भी ऐसा सीखना शुरू किया था तो मुझे मेरे फ्रेंड ने बताया था कुछ नाम कि ऐसे कुछ मार ही simple तरीकिसे मैं सिखा दूँगा तो वो याद रखना है तो पहला bullish candlestick pattern सीख रहे हैं जो आपको signal देंगे कि अभी market यहां से उपर जाएगा उपर जाएगा यह वाले candle वो बताएंगे ठीक है तो हमको क्या करना है इनके नाम याद रखते हैं फिर देखेंगे कैसे होते है तो पहला होता है एक single bullish candle जो भी हम दिखाने वाले फिर क्या होता है hammer हतोडे जैसा फिर क्या होता है bullish piercing आधा कवर करेगा bullish engulf पूरा कवर कर लेगा और morning star नाम याद नहीं हुए चिंता मत करो ना अभी देखते हैं क्या attention है यह देखो कितनी simple सी चीज अभी आगए हम bullish candle पर य देखो एक चीज के लिखिए single candlestick pattern है यह देखो तीन प्रकार के candlestick pattern होते हैं एक single वाला जिसमें आपको single candle देखके पता चल जाएगा कि अभी मार्केट उपर जाएगा यहां से अच्छा breakout मिला है दूसरा वाला होता है दो candlestick pattern का तो दो candle मिलके candlestick pattern और तीसरा होता है ती तीन candle वाला तो तीन candlestick मिलके एक pattern दनेंगे जो भी हम सीखने वाले तो चलो यह bullish candlestick pattern देखते हैं इसको हम bullish candle भी कह सकता है या मारू बुजू भी कहते है यह बड़ी candle होती है चोटी bullish नहीं बड़ी bullish candle होती है और इसमें विक या तो नहीं होती है या होती भी है तो यह चो कुछ तो होने वाला है कुछ तो होने वाला है का मतलब या तो उपर जाएगा या फिर fake breakout देखे नीचे भी आ सकता है यह भी शूर करती है ठीक है यह हम समय समय पर मैं आपको बताते जाओंगा कि क्या होगा दिखती कैसे है देखे यह पूरा का पूरा मार्केट है यहाँ पर यदि आप ध्यान देंगे नीचे अच्छा फिर से मैं कोशन पूछ रहा हूँ कि यह कौन सा कैनलिस्टिक पैटन है यह है बुलिश कैनलिस्टिक पैटन तो यह आपको हमेशा कहा देखना है यह आपको सपोर्ट पर ढोड़ना है जहाँ पर नीचे नीचे की और सपोर् सपोर्ट पर हमने देखा कि एक अच्छा कैंडल बना है एक अच्छा कैंडल बना हैं तो इसको यहां पर ढूढते हैं, अब इसक एक्जाट क्या है वह तो हम देखेंगे है पड़े रहेंगे दूसरे जो है वह सिंगल असिंगल सिंगल करण है यहां पर दो दिख रए है लेकिंट अलग-अलगी है कलर के लिए हमने अलग-अलग कर दिया है इसको क्या बोलता है làmता है तो देखो ना म। रखने की बहुत ज़रुत नहीं है आपको पता है है मेरी ने हतोड़ा उता है यह लोफ नहीं दिख रहा है यह क्याalis होता था जिसमें वो हतोड़ा लेकर चलता था फॉरिम की एक मूवी होती थी तो उसमें यह एसे हतोड़े का use किया जाता था जो सिर्फ वो ही उठा सकता था तो ये जो hammer है ये भी एक bullish candlestick pattern है अब ये bullish क्यों है इसको भी थोड़ा सा समझा देता हूँ क्योंकि seller ने यहाँ पर देखो क्या try किया इस price को ये open कहा हुआ था यहाँ आपने open है ना यहाँ पर close यहाँ पर high यहाँ पर low यह हमने सब कल सी के मदब लास वाली जो क्लास है उसमें सीख कर रहे हैं तो यह आपको पता होगा तो यहाँ पर open हुआ प्राइस और एक seller जो है उसने पूरी कोशिश की इसको यहाँ तक ले जाने की लेकिन क्या हुआ वो seller यहाँ तक control कर पाया क्या उस है अब आप कह रहे होंगे सर यह तो लाल केंडल है यह कैसे बुलिश होगी है ना हरी होती तो बुलिश होती लाल होती तो बैरिश होती ऐसा नहीं है यह कहां पर बन रही है यह बात पर डिपैंड करेगा कि यह बुलिश है कि बैरिश है फिर वहीं बात कर रहा हूं कि यह ये वाली candle भी बनी या ये वाली भी बनी कहां पर ये देखिए ये दोनों candle बनी support पर चाहिए ये बन जाए green वाली बन जाए support पर चाहिए इस परकार की red बन जाए कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि logic समझना है और logic क्या कह रहा है कि भाईया यहां से price इसमें open हुआ होगा है क्योंकि red candle में आपको पता है उपर से open होता है यहां पर close हुआ है यह high है यह low है तो क्या समझ में आ रहा है कि इन sellers ने पूरी कोशिश की थी price को नीचे ले जाने की लेकिन ले जा नहीं पाए वापस से buyer आए और closing यहां करवा दी हाँ यह थोड़ी सी opening और closing में फर्क है कि यह नीचे ही close हुआ है और यह उपर close हुआ है मतलब इसकी अपेक्षा में यह जादा strong है ऐसा कह सकते हैं लेकिन ऐसा नहीं कह सकते कि यह जो है वो negative candle है यदि यह support पर बनती है फिल से बता देता हूं यदि इस support पर बनती है तो यह bullish candle ही मानी जाएगी इस बात को याद रख अच्छन हुआ और यहाँ पर अब ध्यान से देखेंगे तो एक bullish मतलब यह वाली candle अभी देखेंगे यह वाली candle यहाँ पर बनी और इस candle की मदद से देखो यह पहला action होता है अच्छा आपको बहुत बड़ी trick बता देता हूं कि तीन चीज़े होती है मार्केट में आपको म देती है कैंडल स्टिक पैटन दूसरा जो सिगनल देती है वो देती है ट्रेंड लाइन और तीसरा जो मिलता है सिगनल वो मिलता है सपोर्ट रेजिस्टेंस से तो यह तीन चीज़े होती है तो सबसे पहले कैंडल स्टिक जो होती है उससे हमको सिगनल मिलता है कि भी आभी उपर जाएगा यह नीचे है ना उसके बाद ट्रेंड लाइन और उसके बाद सपोर्ट रजिस्टेंस तो यह जो सिगनल है सबसे पहले किस ने दिया सबसे पहले दिया एक अच्छी बुलिश कैंडल स्टिक पैटन है हाँ उसके बाद इसने तो सिगनल दिया ही है कि अभी मार्केट यहां से उपर जाएगा जो भी प्रैजे वह उपर जाएगा तकि सबसे पहले तो हमें कैंडल स्टिक नहीं बताया तो यह है बुलिश कैंडल स्टिक पैटन में हैमर अब अच्छा एक और बात बता आना चाहूंगा उसको पहले क्लियर कर देता हूं जैसे यह वाली कैंडल स्टिक पैटन बरी है ना या फिर यहां पर यह बनी इन सारी कैंडल स्टिक पैटन को देखने के बाद आपको एक और चीज़ या रखना है कि उसका फॉलो अप आना जरूरी है जैसे यह हो गया सप आपको बायासेल नहीं करना और अक्टिव कब होता है जब उसके बनने के बाद उससे उपर या नीचे फ्राइज निकलने लगता है तब वह एक्टिव होगा यह मेरे दिमाग में बात है जो मैं बताना भूल गया तो यह भी मैंने बता दिया आपको कब यह जैसे ही बना औ अभी आप सोच सकते हो या फिर यह वाली कैंडल क्लोज हो जाए तब भी वाइब कर सकते हो क्योंकि तब भी काफी ऊपर जाता है तो इन बातों को याद रखना है यह सबसे इंपोर्टेंट बाट थी जो मैं पहले बताना भूल गया था अभी बता दिया मैं ठीक है तीसरी ज बुलिश पियर सिंग याद नहीं रहता कोई दिक्क्रदाली बात नहीं है आप तो इतना याद रखिए कि यदि एक लाल कैंडल को है ना जो की सपोर्ट पर बनियों फिर से बार-बार यहां पर बनी हम ले लेते हैं आपको सिखाने के लिए यहां पर सपोर्ट पर एक लाल कैनल बनाई दिक लाल कैंडल बनाई इस अब यहां पर यदि आपको एक हरी कैंडल दिख जाएra किसे सबकार से जैसे सपोर्ट पर और यह उतलत क्षेयों आफेली अलीकों इंगल वुग bishop होटा है कि लाल केंडल बनी सपोर्ट पर आकर वहां पर एक ग्रीHuh यह पूरा नहीं कि उपर तक गई ये कैंडल आई तो लेकिन एक जने कहां तक तक आई ये कैंडल नीचे तक ही हमने काई िसनुवाल वार इसको क्या कहेंगे हो तरिए उसकती हैौ इसलिए वही होना हिए क्योंकि नहीं होता है, यह तक फिरकार मार्चि होता है इनको बिष बनना चाहिए तवी हम एक्टिव होंगे 우f hore पर बनना चाहिए तभी हम एक्टिव होंगे और वो मैंने आपको दूसरे वीडियो में बताया है कि कैसे ड्रॉ करते हैं सपोर्ट रिस्टेंस इसका एक्जामपल दिखते हैं देखो यह नीचे आया यहाँ पर देखो यहाँ पर कहीं पर एक सपोर्ट बन रहा था और यह रि कैंडल बनी है जो लाल से थोड़ी छोटी है और उसके बाद देखो मार्केट ऊपर चला गया ऐसा हर वार नहीं होगा यह भी याद रखना है आपको उसके फॉलोप के इंतिजार करना है जैसे इस कैंडल का फॉलोप के आया कि यह कैंडल इससे उपर निकलने लेगी जब यह होगई bullish piercing candle अगली वाली candlestick pattern देखते हैं कौन सा है? bullish इंगल्फ अब दिखने में यह पूरा का पूरा piercing के जैसे ही दिख रहा हूगा लेकिन छोटा सा अंतर है क्या अंतर है? कि जो पुरानी वाली कैंडल थी? piercing वाली कैंडल थी? उसकी closing इसके नीचे हो रही थी? कहीं खा लेती है इंगल फंतलब खा लेना दकार जाना अंदर अंदर कर लेना या फिर इससे थोड़ा उपर भी हो सकता है या पूरी की पूरी खा जाए ऐसा भी हो सकता है अब इसकी ओपनिंग यहां भी हो सकती है यहां भी हो सकती है यह इससे नीचे भी हो सकती है उससे कोई प् कोट होगा बार-बार वही कोशन पूछना है कि कहां पर बनना है यह लाल पूरी और इसको किस ने खा गई एक हरी पूरा का पूरा खा लिया लेकिन एक टिभक होगी अपने आपसे बार-बार पूछो एक्टिव तभी होगी जब उसकी फॉलोप गैंडल आना शुरू होगी तो आप इसका closing पर भी trade initiate कर सकते हैं या फिर इसका थोड़ा सा time frame कम करके देख लीजी कि अच्छा closing दे रहा है कि उसके उपर ठीक है अब ये वाली बात आपको समझ में आगे बार-बार याद करना है bullish candlestick pattern support पर ढूणना है और bearish candlestick pattern resistance पर ढूणना है भी ढूणनेंगे वो भी अगली candlestick pattern क्या है morning star ये कैसी candlestick pattern है three candlestick pattern है मतलब इसमें तीन ही candle आते हैं तो एक red बनेगी इस परकार से उसके बाद एक छोटे सी हरी बनेगी ये भी support पर ही बनेगी और उसके बाद एक हरी बनेगी है ना तो ये change हो सकते हैं ये वाले दोनों color मतलब ये वाला color change हो सकता है ये तो लाली रहेगा ready है ये green ही रहेगा लेकिन उसकी जगे ये green भी हो सकता है और red भी हो सकता है उससे कोई बहुत ज़्यादा फर्क पढ़ने वाला नहीं है इसको बोलेंगे क्या morning star ठेक है इतनी सी बात समझ लीजी का morning star तो ये वाला candlestick pattern जो है उपर की और ले जाता है market को इसको भी हमको support परी ढूणना है इसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अब ये वाली candle इसके यहां तक भी जा सकती है इसके आधे से ये medium लिखा है कि इसके आधे से नीची नहीं रहे इतनी बात याद रखना है क्योंकि कई बार ये pattern बनेंगे लेकिन ये pattern क्या हो जाएगा ये वाला pattern कैसे रह जाएगा कि ये तो अच्छी बनी ये भी बढ़िया बन गी लेकिन ये वाली ये जो candle है इसकी closing यहीं कहीं होगी तो क्या वो morning star कहलाएगा बिल्कोल भी नहीं कहलाएगा आधे से उपर होना चाहिए minimum condition है फिर इसकी उपर निकल जाए वो तो अपने लिए औरिफाइदे के चीज़ है तो ये वाला color change हो सकता है उसे doubt नहीं करना है मतलब वो morning star ही होगा चलो इसको हम देख लेते हैं यहाँ पर देखें यहाँ पर एक support होगा कहीं पुराना और इस support पर क्या बना एक morning star बना देखो ये red candle बनी यहाँ से उपर गया फिर से यहाँ दिला देता हूँ बार बार क्यों बोल रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में गुज़ जाए subconscious mind आपका read कर ले ये active कब होगी जब उससे market उपर close करने लगेगा तब ये active होगी दिहान से समझेगा ये हो गए पूरे bullish candlestick pattern खतम अभी हम आते हैं bearish पर bearish candlestick pattern जो होंगे वो bullish के total उल्टे होंगे इस बात को याद रखिएगा तो सीखने में बहुत आसानी हो जाएगी जितनी जल्दी हम bullish candlestick pattern सीखे हैं उतनी ही जल्दी अभी हम bearish वाले candlestick pattern भी सीख जाएंगे तो bullish वाले जो है थे उसके total उल्टे क्या हो जाएंगे bearish वाले देखो ये क्या हो गया bullish candle लिखा था यहाँ उस टाइम पर bearish candle लिखा है वहाँ पर क्या लिखा था hammer अब यहाँ पर क्या लिखा है inverted hammer मतलब ultra hammer है ना वहाँ अब पर hammer था तो यहाँ पर ultra hammer हो जाएगा ये हो जाएगा bullish piercing था तो ये bearish piercing हो जाएगा ये bullisholithic था सूरज को evening star है तो सूरज किद़ आरा रहा नहीं नीचे simple है यार बहुत आसान है सिंगल कैरणिस्टिक pattern है अब देखो जल्दी जल्दी सीखेंगे हम बस एक ही बात बार-बार रिवीजिन कर वाऊंगा लाल कैंडल है मार्केट किदर जाएगा नीचे लेकिन इसको ढूंडना कहां है वो जरूरी है कहां पर ढूंडना है इसको ढूंडना है हमको यहां रजिस्टेंस पर यह बात आप भूल गया तो बस शेयर मार्केट में आपका दिक्कत होने वाली है इसको ढूंडना है यहां यहां पर ढूंडना है लेकिन इसके बाद क्या ढूंडना है एक हरी बनना चाहिए यह देखो इसके बाद खरी बन गी तो ये फैटन हमारा ये वाला हो गया बुलिश बुलिश इंगल्फ हो गया यह," है रहा बुलिश कैनलिस्टि कैटूर्ह ли है, लेकिन यहाँ पर धढुड़ने है तो हमको क्या ध्यान देना है कि अब मार्केट नीचे जा सकता है और इसके कौन सबसे बात ये बता रहा था कि ये वाली candlestick pattern main कहा ढूंना है इसको यहाँ पर ढूंना है यहाँ पर भी ढूंना है कि भ है इसको ंबॉपर यई अपर जाएगा यहाँ पर इसलिह ढूंना है रहे पर यह कियो ढूंना है क्योंकि इसके बाद रेजिस्टेंस होगा पुराना कोई और यहां पर एक बड़ा सा कौन सा कैंडल बना बैरिश कैंडल बना बड़ा सा बैरिश कैंडल तो अभी आपको एक्टिव हो जाना है जब मार्केट यहां पर हो यहां पर हो तो कुछ नहीं करना है जब इसके नीचे ट्रेड करने लगे यहां पर बायर्स नहीं देखो इसकी ओपनिंग क्या है इसकी ओपनिंग क्या है ये है ओपनिंग और ये है क्लोजिंग ये है ओपनिंग और ये है क्लोजिंग और उसका उल्टा हो जाएगा ये है ओपनिंग और ये है क्लोजिंग तो ये मार्केट को ये वाले पैटर नीचे क्यों ले कहेंगे लॉजिक क्या है बायर ने बहुत लेकिन नीचे लेकर आगए अब इन दोनों में पॉवर्फुल होगा जादा यह वाला पैटन ग्रीन बनेगा तो भी चलेगा वो भी बैरिश ही है लेकिन वो रिजिस्टेंस पर होना चाहिए याद रखेगा और यह बनेगा तो भी लाजमी है लेकिन यह भी कहां पर बनेगा रिजिस्टेंस पर बनेगा लेकिन ध्यान यह देना है कि यह वाला जो पैटन है जादा पॉवर्फुल होगा इसके अपेक्षा में बस इतनी सी बात याद रखेगा क्योंकि इसने थोड़ा ऊपर क्लोज किया है और इसने क्लोजिंग नीचे लिए है अभी इसका एक्जाम फॉलो अप है यह फॉलो अप केंडल जब तक नहीं आएगा तब तक हम ट्रेड इनिशेट नहीं करते हैं इस बात को याद रखेगा चलो अगली वाली केंडल स्टीक देखो उसका उल्टा हो रहा होगा अभी देखो पियरसिंग वो बुलिश पियरसिंग था यह बैरिश ह हो जाएगी जो बुलिश पियरसिंग था उसका उल्टा आपको जल्दी जल्दी समझ में आ रहा होगा यह देखो एक्जामपल कि टॉप पे गया मार्केट यहां पर कोई रेजिस्टेंस पहले से होगा यह दिख रहा है यहां पर तो यहां पर एक ग्रीन केंडल बनी और उ पर उसके बाद क्या ना चाहिए इस बाद को ध्यान देना है अब देखेगा यहां पर यह देखेए एक ग्रीन केंडल बनी टॉप पर और उसके बाद क्या हुआ इस को क्या हुआ इसको क्या बनना चाहिए यहां पर इसको क्या बता है तो यह बना और देखे मार्केट कहां तक आ गया नीचे तक आ गया आप यह मैंने देखा नहीं था यहाँ पर मार्केट गया मैंने पहले नहीं देखा था अब ही देखा जैसे ही वहाँ पर चैटन बना और उसके बाद मार्केट ऊपर गया मुझे कॉमेंट वाक्स में कॉमेंट करके बताए यह कौनसा कैनलिस्टिक पैटन है, चलो यह वो मौरली स्टार था जो उपर ले जा रहा था मार्केट को उसका उल्टा क्या हो जाएगा इवनिंग स्टार यह बन गया आपके चुका होगा आदे से ज्यादा को यह खा चुका होगा और यहां पर भी वही बात कुछ भी अलग नहीं है तो यह अभी नीट्रल काम किया होता है वो देखना इसका इवनिग स्टार का एकativas like बहुत बढ़ियां तो यह देखो एक ग्रीन केंडल बढ़ी कहा पर बनी देखो रजिस्टेंस पर बनना यह ज़रूरी है यह बात तो ब्रहमास रहे आपको याद रखना है बुलिश करेंडिस्टिक पैटन सपोर्ट पर ढूड़ना है हमेशा बैरिश वाले रिस्टेंस पर यह तो ब्रहमास रहा है मतलब आप पूरी लाइफ टाइम याद रखना पड़े गई डाव थियूरी सपोर्ट रेजिस्टेंस और यह वाली बात कि जब भी रेजिस्टेंस पर आएगा आपको अपने अंतिम स्वास तक इन बातों को इन नियमों को याद रखना पड़ेग और कौन सा पैटर्ण बना आप वेड कर रहे हैं जो पैटर्ण सिखाए हैं उन्हीं मैंसे बनेगा कुछ नया नहीं बनने वाला है जितने कहले सी पैटर्ण थे वो सब को सिखाए हैं यह बना और उसके बाद बनने के आप अब होगा यह ये एक्टिव हुआ और यहin मार्क कर लेते हैं और वहीं फस जाते हैं pattern कु देखते ही नहीं कहा बनाया कैसा बनाया कहीं भी घुस जाएं गे देखो एक example देदेता हूं जो लोग ट्रेड कर रहे होंगे उनको पता होगा अब घुसना कहा होता है पता है सिर्फ चारी जगह घुसना होता है उसके लबाद भी डूसरा ट्रेट मंगा यहां पर stylластिक पैटर्ट्ड में गरें और आप सोचने होंगे भाई दो जगे तो खाली होगे अब और कहां करेंगे भाई दो जगे और है जब भी आली लाइन टूटेगी किसी बैरिश केंडल से तब भी मैं ट्रेड करूँगा क्यूंकि वो ब्रेकडाउन है और जब भी ये वाला एरिया टूटेगा किसी ग्रीन और डेकडाउन पर ट्रेड करूँगा आप जिसको समझ में नहीं आया वो दो महिने में सीख जाएगा ये क्लासिस दो धाई मेने चलने वाली है अब हम देखते हैं न्यूट्रल कैनलिस्टिक पैटर्न डोजी, स्पिनिंग टॉप, हरामी इस प्रकार के अब कई लोग कहें हरामी तो बुलिश कैनलिस्टिक पैटर्न या बैरिश भी होता है बिलकुल होता है लेकिन वो जगर जगर पर डिपेंड करेगा कि कैसे बन रहा है और उसके बाद मार्केट ने क्या किया तब हम उसको न्यूटल नहीं बोलेंगे इसमें बुलिश हरामी और बैरिश हरामी जाए दोजी एक होता है ग्रेवस्टोन डोजी तो आप कंफ्योज हो जाएंगे इसलिए वह वाला नहीं सीख रहे है अभी सिर्फ सिंगल एक डोजी कैंडल देख रहे है यह डोजी कैंडल क्या होता है नाम याद रखने की जूरत नी सिर्फ पैटर्न याद रख रख लो पैटर्न क्या होता है कि कैंडल इस प्रकार से बनती है जो कि इन डिसीजन देती है जितने भी नीट्रल वाले कैंडल स्टिक पैटर्न होंगे जितने भी नीट्रल कैंडल स्टिक पैटर्न होंगे वो दिखाएंगे बुलिश वाले क्या दिखाते थे मार्केट यहां से उप करने डोटÁरिव के बर पूरबाद होते हैं और उसका टॉप या बॉट्म बना हो और वो कहीं बीच में बीच में प्लोढूज इस प्रकार से, है ना, अब यही यही उपर close होती, पकली रंडी के साथ, तो इसको बोलते हैं, क्या होते हैं, ड्रैगन फ्लाइड ओजी बोलते हैं, और जब यही close होती, यहां पर वो बार में दिखाएंगे, क्योंकि इसका एक पैटरन है, जब यहां पर close होती, तो इसको ब लेकिन बायर और सेलर को खुद नहीं पता कि भाई किदर जाएगा मार्केट इसलिए वो डूजी बन जाती मतलब दोनों की फाइट चल रही है ठीक है तो इस पर कभी ट्रेट नहीं करना है सिंगल कैनिस्टिक पैटन होता है और यह मार्केट में बनते रहते हैं चलो यह लट्टू के जैसा लट्टू जो भौरा आपने कभी घुमाया होगा उसकी तरह दिखता है इसमें भी बायर और सालर कंफ्यूज है मतलब दोजी से थोड़ा सा बड़ा लेकिन फिर वही बात उपर विक बहुत बड़ी होगी नीचे भी बहुत बड़ी होगी तो इसको जो यह बनते रहते हैं स्पिनिंग टॉप डोजी यह यह स्पिनिंग टॉप डोजी फिर से बन गया बहुत सारे कहीं हर कहीं मल जाएंगे यह देखिए यह मल गया तो कहीं भी आपको मिलते रहेंगे लेकिन यह इन डिसीजन कैंडल होती है इसको नहीं देखना होता है देखना आला पैटर्ण आपको support पर मिलता है support पर मिलता है तो इसको हम यह उपर न होती है लेशन सब्सक्राइब प्रैगनेंट वूमन होती है तौ, गर में बच्चा होता है, उसको बोलते हैं हरामी, ठीक है, तो इसलिए इस candlestick pattern का नाम, क्योंकि candlestick pattern जो बने हैं सारे की सारे जापान से बने हैं, हमने वहाँ से लिए हैं, या पुरी पेट के अंदर एक बच्चा है, ऐसा समझ लो, उसके बाद market उपर गया, लेकिन ये इसको neutral भी मानते हैं, क्योंकि इसके जिधर भी market, follow up candle का इंतिजार करना होता है, follow up candle नहीं आई, मतलब अभी कुछ decision नहीं लेना है, ये बात आपको मैंने समझा दी, अभी आपके लिए हु बुलिश वाले आपको ढूनना है, support पर, क्योंकि ये लगभग, जब भी candlestick pattern कोई बताता है न, तो वो बार बार इस चीज को बताते हैं, उसे पता होता है कि ये कहां बताना है, लेकिन शायद वो खुद ही भूल जाता है कि इस चीज को कहां बताना है, तो मैंने आपको इ ऐसा भी होता है, और trend line का भी support resistance होता है, यह ऐसा भी होता है, ठीक है, तो यह हो गया support, यह हो गया support, तो support पर bullish वाले ढूनेंगे, और यह हो गया resistance, यहाँ पर bearish वाले ढूनेंगे, यहाँ पर जब भी market जाएगा, यहाँ तक जाएगा, यहाँ से नीचे आएगा, तो पर बैरिश वाले ढूणना है। और ट्रेंड लाइन सकती है ये सब बैरिश वाला यहाँ पर कॉंसर्ट ढूणना है बुरश वाला क्योंकि जब ये उल्टा हो जाएगा जिब मार्केट नीचा हैड़ जाएगा तो यह क्या बन जाएगा resistance और यह क्या बन जाएगा support जबकि यहाँ पर क्या है यह support यहाँ पर यह resistance है यह पिछली वाली class से आप clear कर सकते हैं तो अभी आती है बारी homebuck की आपने दी telegram group join नहीं किया है वो कर लीजे ताकि आपको यह homebuck जो है हम आप तो करेंगे ही जो बता रहा हूँ तो आपको क्या ढूढ़ना है hammer और inverted hammer के दो-दो pattern ढूढ़ना है सारे stock में day की candle लगा के bullish इंगल पर bearish इंगल लगाना है दो-दो morning star, evening star दो और यहाँ पर bullish piercing और bearish piercing के भी दो-दो मैं तो कहता हूँ सारे के सारे ढूण डालो day का chart लगाओ और कोई भी stock उठालो और उसमें कब support पर क्या बना है यह मुझे बताओ और कब resistance पर क्या बना है मुझे यह बताओ और मैं एक बार अपने टेलग्राम भर भी वापर डलवा दूँगा ताकि आप उसको check कर पाओ अपने तरीके से भी इसके अलावा किसी ने यह दि अकाउंट नहीं खोला यह दिमेट अकाउंट अभी तक free दिमेट अकाउंट के link नीचे है आप वहाँ से भी ले सकते हैं अब यहां तक आते आते हैं आपको कैसा लग रहा है मुझे comment box में comment करके जरूर बता दो यार क्योंकि यह 30-40 मिनिट के class को बनाने के लिए हमको करीबन 1-2 दिन लगता है क्योंकि यह सारी के सारी slide बनाना पड़ता है है ना सभी का बहुत सारा contribution है इसमें free of cost class दे रहे हैं और जो लोग नए हैं पुराने लोगों को पता है नए लोगों को मैं बता देता हूँ कि यह classes regular चलेगी और यह चलेगी करीबन देड़ से 2 महिना, 3 महिना, 6 महिना जितना भी time लगेगा लेकिन इसमें हम सब कुछ सिखाने वाले हैं basic to advance A to Z कुछ भी कहीं पैसे देने की जुरत नहीं पड़ेगी life में आपको मैं यह कह सकता हूँ guarantee के साथ आपको यह दी आपने यह देख लिया तो और नहीं तो बहुत पैसे हैं तो दीजिए कोई दिक्कत नहीं है, वहां से सीखे लेकिन यह free of cost सिखा रहा हूँ मैं तो यह आपको मज़ा आजएगा इसमें सीख कर और कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो मैं छोड़ दूँगा सब कुछ यहां पर complete करूँगा एक बार फिर से आपको बहुत बहुत धन्यवाद इतना सारा प्यार देने के लिए हम यहाँ पर सिर्फ stock market नी सिखेंगे शायद आपने मेरी five finger का concept सुना होगा जिसमें पहली finger जो होती है health की मतलब हम अपने channel पर आपका health भी ठीक कराएंगे दूसरी जो finger होती है वो mind की होती है आपका mind sharp करवाएंगे कैसे आपका mind तेजी से काम करें और दूसरों से तेज निकल पाएं हम वो काम करेंगे तीसरा हम काम करेंगे emotions पर कि कभी भी गुस्सा आ गया कभी भी side हो गए depression में चले गए मेरी को हार मिल गई यह सब नहीं होगा यह हमाई channel पर ठीक करवाएंगे चौती जो finger है वो इसी चीज़ की है पैसे की कि पैसे कैसे बनाएं उसे कैसे save करें कैसे invest करें कैसे पैसे को पैसे से और बनाएं और ज़्यादा अमीर बने और खुशी से अपनी life जी है और पांची और सबसे important finger है meditation की कि भाया जब आपके पास health है mind है emotion ठीक है पैसा बहुत सारा है तब आपको समझ में आएगा कि आपको क्या चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है और वो होगा meditation लेकिन ये चार उनली complete करने के बाद हम इसको शुरू करेंगे मतब शुरू तो अभी से ही कर देंगे लेकिन उसके deep में हम बाद में जाएंगे तो ये मेरा लक्ष है आपको लेकर या मुझे अपने आपको लेकर ये हम पूरे इंडिया के अंदर करने वाले हैं तो कैसा लगा ये वीडियो आप मुझे comment box में comment करके ज़रूर बताइए जैसा प्यार देते आ रहे हैं उससे जादा दीजिए अगले वीडियो में फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद